बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपर्ट सिस्टम्स के हवाले से और Propositional Logic के हवाले से दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ डिस्कस करेंगे, Modus Ponens and Modus Tollens. Modus Ponens में जाने से पहले हम देखेंगे कि आर्ग्यूमेंट और प्रूफ से क्या मुराद है। So first, an argument is a relationship between a set of propositions called premises and other proposition called the conclusion. Argument जो है ना वो एक रिलेशनशिप है एक सेट ऑफ प्रोपोजिशंस जिनको प्रेमिसेस कहते हैं या प्रीमाइसेस कहते हैं और उसके और कंक्लूजन के दरमियान। तो प्रीमाइसेस हमारे पास एक से ज़्यादा हो सकती हैं, लेकिन कंक्लूजन में आप देखें ये हमारे पास एक होगा। तो ये एक रिलेशनशिप है जो बताता है हमको कि क्या क्या चीज़ें ट्रू है, तो उसके नतीजे में क्या और चीज़ जो है वो ट्रू हो सकती है। तो जब हम प्रीमाइसेस और कंक्लूजन को एक ही जगह पे जमा कर लेते हैं तो ये बन जाता है हमारा argument. Proof is intended to show deductively that an argument is sound. और प्रूफ जो होता है ना उसमें क्या करते हैं, फॉर्मूले को अप्लाई करते करते हम यहाँ पर ये शो करते हैं इन अ डिडक्टिव मैनर, ठीक है, Deduce करते हैं हम प्रूफ में कि हमारा आर्ग्यूमेंट sound है यानी वैलिड है। तो आर्ग्यूमेंट के sound होने से क्या मुराद है, if and only if it can not be the case that its premises are true and its conclusion is false. Argument उस वक्त sound होता है जब आपके पास इफ एंड ओनली इफ ये कभी ना हो कि प्रेमिसेस ट्रू हो और कंक्लूजन फॉल्स हो जाए, तो आर्ग्यूमेंट फिर sound नहीं कहलाएगा। आर्ग्यूमेंट sound कब होगा, जब प्रेमिसेस भी ट्रू है और साथ साथ जो कंक्लूजन है वो भी ट्रू हो। तो ये जो प्रूफ है ना इसको हम turnstile के सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, ये सिंबल ऑफ turnstile. तो फिर हम कह सकेंगे कि premises syntactically entails the conclusion. अब प्रूफ की एग्जांपल के हवाले से मिसाल के तौर पे ये हमारे पास क्या है, प्रेमिसेस है, P imply Q and P, और ये जो है आपके पास turnstile के सिंबल के राइट पे ये कंक्लूजन है। अगर ये चीज सपोर्टेड है तो ये आर्ग्यूमेंट sound है, और जो आर्ग्यूमेंट sound नहीं होता वो fallacy कहलाती है। तो अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे कि यही वो रूल है जिसको हम Modus Ponens कहते हैं। तो in addition to using truth tables, other forms of proof can be used such as derivation rules या proof rules. Truth table के अलावा भी हमारे पास तरीके हैं जिसकी मदद से हम कंक्लूजन को डिराइव कर सकते हैं, वो with the help of proof rules होते हैं। There are a number of such derivation rules which enable us to prove that an argument is sound. तो हमारे पास बहुत सारे derivation rules हैं ट्रूथ टेबल वाले मैकेनिज्म के अलावा ये दूसरा मैकेनिज्म है जिसमें हम derivation rules को अप्लाई करते हैं और ये पता लगा लेते हैं कि ये आर्ग्यूमेंट sound है या नहीं। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं Modus Ponens को। ये लातीनी जबान का वर्ड है और इसका मतलब है अफर्मिंग द एंटीसीडेंट।
Affirming the antecedent. Antecedent का मतलब है जो पहले पहले आने वाली चीज है। तो पी इम्प्लाई क्यू में क्या चीज आ रही है, पी आ रहा है पहले, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखें, एक हमारे पास रूल है पी इम्प्लाई क्यू और साथ में पी भी मौजूद है, यानी हम जो है इस एंटीसीडेंट का इकरार कर रहे हैं कि ये चीज मौजूद है, ठीक है। तो पी अगर इम्प्लाई कर रहा है क्यू को और इस वक्त पी मौजूद है, तो इसका मतलब है कि पी की मौजूदगी क्यू को इम्प्लाई कर रही है, पी भी मौजूद है तो क्यू भी मौजूद होगा। तो ये आर्ग्यूमेंट आपसे क्या कह रहा है कि प्रीमाइसेस जो है आपके पास पी इम्प्लाई क्यू और पी जो है वो कंक्लूड कर रही है क्यू को। इसको एक मिसाल से समझ लेते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे पास जो रूल है पी इम्प्लाई क्यू, उसको हम नॉलेज बेस में ये देख लेते हैं, if it is raining then ground is wet, अगर बारिश हो रही है तो ग्राउंड वेट होगा। And it is raining now, इस वक्त बारिश हो रही है, ठीक है। तो बारिश की मौजूदगी जो है या बारिश का होना जो है वो इस बात को जाहिर कर रहा है कि उससे क्या नतीजा निकलता है कि ग्राउंड वेट होता है और इस वक्त बारिश हो रही है। तो कंक्लूजन हम ये ड्रॉ कर सकते हैं कि ग्राउंड वेट होगा। यही चीज़ है जो मैंने आपको पहले नॉलेज बेस में बताई थी कि नॉलेज बेस जो है वो आपके पास डोमेन स्पेसिफिक होता है और जब वो इन्फरेंस इंजन में जाता है तो वो डोमेन इंडिपेंडेंट प्रोसेसिंग उसके ऊपर परफॉर्म होती है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे it is raining, इसको हमने कह दिया R, after rain comes sunshine, तो रेन के बाद आती है सनशाइन, रेन कॉजेज सनशाइन। ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास वर्ल्ड की लैंग्वेज हो गई। इस लैंग्वेज को हमने फॉर्मलाइज कर दिया वेरिएबल्स में, प्रोपोजिशनल वेरिएबल हम इसको असाइन कर दिए। अब यहाँ पर हम सारी Deduction कर रहे हैं, सारी प्रोसेसिंग कर रहे हैं। अब हमें पता है कि आर मौजूद है और आर की मौजूदगी इम्प्लाई करती है एस को, ठीक है। तो ये रूल है और आर इस वक्त मौजूद है, तो हम Modus Ponens के तहत ये Deduce कर सकते हैं कि फिर एस भी होगा, यानी कि सनशाइन भी होगी। तो हमने ये जो रियल वर्ल्ड के रूल्स थे उनको वेरिएबल्स में लेके आए, उन पर कोई लॉजिकल प्रोसेसिंग करके नतीजा निकाला और उस नतीजे को दोबारा उस जबान में कन्वर्ट कर दिया जो हमारे पास नॉलेज बेस की जबान है। तो फिर ये आसानी से कोई भी इसको इंटरप्रेट कर सकता है। अब आ जाते हैं Modus Tollens की तरफ। ये भी लातीनी जबान का वर्ड है और इसका मतलब है डिनाइंग the consequent, यानी कि जो नतीजा है उसको डिनाई कर देना। जैसे पी इम्प्लाई क्यू में ये एंटीसीडेंट है और ये कंसीक्वेंट है, तो कंसीक्वेंट का इनकार दरअसल आपके पास एंटीसीडेंट का इनकार है। ये है Modus Tollens. Another important derivation rule is Modus Tollens, which is also known as contraposition, and it takes the following form.
ठीक है, मिसाल के तौर पे if it is raining then the ground is wet, the ground is not wet, तो we can conclude that it is not raining, तो बारिश नहीं हो रही है अभी, ये हम कंक्लूड कर सकते हैं। तो ये हमारे पास जो Modus Ponens और Modus Tollens है ना, ये दो बड़े इंपॉर्टेंट रूल्स हैं और फंडामेंटल रूल्स हैं Propositional Logic में, जिनकी मदद से मजीद फिर हम दूसरे नए रूल्स को डिराइव कर सकते हैं। तो नई आने वाली वीडियो में हम देखेंगे कि ये Modus Ponens और Modus Tollens जो है, क्या इनका अदरवाइज भी पॉसिबल है, यानी अगर मैं माइनस पी को इधर रख दूं तो क्या हम माइनस क्यू को इसमें डिराइव कर सकते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त ये है कि आप चैनल को ना सिर्फ सब्सक्राइब करें, बल्कि जो लोग आपके दोस्त अहबाब जो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं तो वो भी इस चैनल से इस्तेफादा करें, तो उनके साथ इसको शेयर करें। Thank you very much.